हे दोस्तों, welcome to cinema वाले। मैं और एक review लेकर आया हूँ। इस बार एक बहुत ही धमाकेदार वेब सीरीज़ है जिसका नाम है scam 1992 the Harshad Mehta story. आप तो जानते होंगे कि harshad mehta कौन है और उनकी क्या बैकग्राउंड है, लेकिन मैं मेरी बात करूँ तो मैं उतना harshad mehta के बारे में जानता नहीं था। I mean back in the nineties when we were growing up, like eight और नाइन ईयर्स का था मैं, तब मैं दो नाम बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंटली सुनता था। एक था harshad mehta और दूसरा सद्दाम हुसैन। अब उस उम्र में ये पता नहीं था कि दोनों किस बात के लिए पॉपुलर है, लेकिन पता था कि ये आ, मतलब न्यूज़ चैनल्स पे हमेशा आ, इन दोनों की स्टोरीज़ हमेशा देखता था। आ, और भी लोगों के बारे में जानता था, लेकिन ये दोनों के बारे में आ, मतलब इतना जानता नहीं था और क्यों फेमस है। आज जाके मुझे पता चला जब मैंने ये वेब सीरीज़ देखी कि harshad mehta कौन था, उसने क्या scam किया था और वो scam उसके सर पे किस तरह से फोड़ा गया था बाकी अथॉरिटीज़ की तरफ से, वो आज देखकर पता चला है। और सच कहता हूँ दोस्तों, ये वेब सीरीज़ मैंने यार मैं तो आँख नहीं निकाल पाया टीवी स्क्रीन की ओर से। I mean इतना एंगेजिंग और इतना टाइट स्क्रीन प्ले है इस वेब सीरीज़ का, मज़ा आ गया यार देखकर। और दस एपिसोड्स हैं और हर एपिसोड काफ़ी लंबा है, पचास फिफ्टी फाइव मिनट्स का, लेकिन मज़ा आ गया। दस एपिसोड्स मतलब मतलब मैंने कोई भी वेब सीरीज़ इतना जो लंबा है ड्यूरेशन में, उसको इतनी बारकाई से मैंने शायद कभी नहीं देखा होगा जितना मैंने इसे देखा है। और हंसल मेहता जिसने डायरेक्ट किया है इस वेब सीरीज़ को, और मतलब काबिल तारीफ़ काम किया है। हंसल मेहता ने काफ़ी फिल्में भी बनाई है पहले, लेकिन जिस तरह से ये वेब सीरीज़ उन्होंने डायरेक्ट किया है, एक नंबर। I mean जिस तरह से किया है डायरेक्ट, यार मैं क्या बोलूँ, मेरे वर्ड्स नहीं है मेरे मुंह में। और जो एक्टर्स है जिसने जिन्होंने काम किया है इस फिल्म के अंदर, सॉरी वेब सीरीज़ के अंदर, pratik gandhi जो एक गुजराती एक्टर है स्टेज के, और उन्होंने काफ़ी फिल्म्स भी की है गुजराती में। आ, उसमें एक मुझे पता है बे यार जो मैंने फिल्म देखी है उनकी, काफ़ी अच्छा काम करते हैं। और जिस तरह से यहाँ पे कैरेक्टराइजेशन किया है इस वेब सीरीज़ के अंदर, I mean it could have been easily some Bollywood actor playing Mehta, I mean on screen, but the director और uh, कह सकता हूँ Sony Liv, they went for a Gujarati actor. That's very commendable effort. And मैं अभी I always believe कि अगर कोई रीजनल रोल है किसी रीजनल इंसान का, तो वो उसी uh, के uh, उसी एक्टर को प्ले करना चाहिए uh, जो वो रीजन को बिलोंग करता है। तो Pratik Gandhi very much suitable as Harshad Mehta, very good acting, बहुत अच्छा एक्टिंग किया है pratik gandhi ने। और uh, मतलब uh, हर एक nuisance of the character, I mean जब वो स्ट्रगलर होते हैं harshad mehta, जिस तरह से अपने आप को मार्केट में एस्टेब्लिश करते हैं और उसके बाद कैसे मार्केट लीडर बनते हैं, The Big Bull बनते हैं और बेयर्स को कैसा ठसन देते हैं, ये सब चीज़ें प्रतीक ने बहुत अच्छा किया है। फिर एक वल्नरेबल पार्ट आता है जब harshad mehta पे इंक्वायरीज होने लगती है उनके scam को लेके, और वो किस तरह से फिर मतलब ऐसा नहीं दिखाया है कि इतना पैसा होने के बाद वो मतलब अपने इन्फ्लुएंस को ये करके जैसे कि आ, मतलब बड़े बड़े डायलॉग्स, ऐसा नहीं है, एक आम आदमी की तरह उनको दिखाया गया है और किस वो बहुत अच्छी तरह से इनैक्ट किया है प्रतीक ने। और ओवरऑल मैं अगर वेब सीरीज़ के बारे में बात करूँ तो ये वेब सीरीज़ बेस्ड है द scam नाम की एक नॉवेल पे जो सुचिता दलाल, जो टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्टर थी, उन्होंने लिखा था अपने हस्बैंड के साथ मिलकर उस वक्त। और सुचिता के आंखों के थ्रू ही ये कहानी बताई गई है इस वेब सीरीज़ के अंदर। She was a reporter who had every bit of details of Harshad Mehta and the scam which he did back then in 1992। तो scam क्या था वो क्लियरली इसके अंदर बताया गया है कि जो बैंक्स के लूपहोल्स है उसको यूज़ करके किस तरह से स्टॉक और शेयर्स के प्राइजेस को इन्फ्लेट करना और मार्केट में एक गुडविल फैलाना। और उस वक्त harshad mehta की वजह से ही Indian markets four to four thousand points पे रीच हुआ था और मार्केट इतना बूम कर गया था। लेकिन ये बूम एक्चुअली मार्केट में जेन्युइनली नहीं हो रहा था और कुछ एक्शंस और कुछ ट्रेडर्स की वजह से हो रहा था। ये ओवरऑल इस वेब सीरीज़ में वही दिखाया गया है और किस तरह से मार्केट मैनिपुलेशन करके harshad mehta ने बहुत सारे पैसे कमाए और मतलब एक मार्केट में ऐसा चीज़ फैला दिया कि harshad mehta के अलावा ये मार्केट नहीं चल सकता। और वैसा ही था उस वक्त, मतलब harshad mehta ने एक अपनी पोजीशन इस तरह से बना ली थी कि मार्केट उनके बगैर चल ही नहीं सकता था। harshad mehta को अगर जेल हो गई तो मार्केट क्रैश हो जाता था उस वक्त। सो, ये सब स्टोरीज के अंदर दिखाई गई है और बहुत मज़ा आया ये देख के। I mean shares and stocks is not my forte, मुझे उतना समझ नहीं आता है, लेकिन uh, जितना भी दिखाया गया है और जितना मैंने रिसर्च किया है वो हिसाब से मुझे ये फिल्म बहुत अच्छी लगी। फिल्म कहूँ या वेब सीरीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी। और Sony Liv को मैं बहुत आ, मतलब कमेंट करूँगा इस इस चीज़ को लेके, क्योंकि उन्होंने पिछले दिनों में एक वेब सीरीज़ बनाई थी अभय देओल को लेके, वो भी मुझे वो भी टॉपिक मुझे बहुत अच्छी लगी थी टाइम ट्रैवल की। और अब उन्होंने एक शेयर्स के ऊपर बनाया है। एक फिर मुझे जानता हूँ कि एक फिल्म भी आ रही है अभिषेक बच्चन की The Big Bull, जो हॉटस्टार पे जल्दी प्रीमियर होने वाली है। लेकिन आपको अगर रियल कुछ देखना है और कुछ रियलिस्टिक देखना है तो ये वेब सीरीज़ बिल्कुल भी मिस मत करना। इसमें सुचेता दलाल के रोल में श्रेया ने काम किया है, बहुत अच्छा काम किया है as a Times of India reporter. और बाकी जो स्टार कास्ट है उनको शायद हम उतना नहीं जानते, लेकिन सबने अपना अपना रोल बहुत अच्छा किया है। निखिल द्विवेदी है इसके अंदर, निखिल द्विवेदी ने सिटी बैंक के ऑफिसर का काम किया है, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, अपना एक विलेनस रोल है उनका। सो, मिर्ज़ापुर के पहले ये वेब सीरीज़ ज़रूर देखना, आउट आउटस्टैंडिंग वेब सीरीज़, ये ज़रूर देखना चाहिए हर किसी को, जिसको मार्केट समझ में नहीं आता उनको भी देखना चाहिए, क्योंकि आप नज़र नहीं हटा पाओगे स्क्रीन से। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इसका बीजीएम, जो इसका बैकग्राउंड म्यूज़िक है, जब स्टार्टिंग क्रेडिट्स में जो म्यूज़िक आता है, एक नंबर है दोस्तों। मैंने ऐसा बीजीएम किसी भी वेब सीरीज़ में नहीं देखा। मिर्ज़ापुर आश्रम के पहले ये वेब सीरीज़ ज़रूर देखना है आपको। सो this is cinema वाले, ये मेरा रिव्यू था scam 1992 के बारे में। आ, आपको कैसा लगा आप देखकर मुझे बताइए कमेंट्स में। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को सिनेमा वाले को। और सिनेमा वाले का स्लोगन, Eat, sleep, exercise and keep watching cinema. Take care, bye bye.